Hello students, welcome back to my channel Study Circle. आप सभी बच्चों का मेरे YouTube channel study circle पे बहुत बहुत स्वागत है। हाँ जी students, I hope all of you are safe and fine at your home. Yes students, तो हमने अपनी पिछली क्लास में किया था छोटी ऊ की मात्रा वाले शब्द। छोटी ऊ की मात्रा वाले शब्दों को हमने पढ़ना सीखा था और उनकी हमने प्रैक्टिस भी की थी कि उन्हें कैसे लिखा जाता है। तो आज मैं Shilpa आप सभी बच्चों के लिए लेके आई हूँ बड़े ऊ की मात्रा वाले शब्द। आज हम सभी बच्चे क्या करेंगे, बड़े ऊ की मात्रा वाले शब्दों के बारे में जानेंगे और कैसे उनको पढ़ा जाता है, कैसे उनका उच्चारण किया जाता है वो सीखेंगे। तो चलिए हम अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है बड़े ऊ की मात्रा वाले शब्द। आज हम बड़े ऊ की मात्रा वाले शब्द के बारे में पढ़ेंगे। यस स्टूडेंट्स, आपको मैंने पिछली क्लास में बताया था जो छोटा ऊ होता है, जो उसकी ध्वनि होती है वो भी छोटी होती है। और आज हम बड़े ऊ की मात्रा पढ़ रहे हैं, तो बड़े ऊ की मात्रा की ध्वनि भी क्या होगी, बड़ी होगी। ठीक है, तो चलिए हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। च, च को बड़े ऊ की मात्रा, चू, ह, ह को आ, चूहा। स, स को बड़े ऊ की मात्रा सु, र, ज, सूरज। भ, भ को आ की मात्रा ल, ल को बड़े ऊ की मात्रा भा, लू। हाँ ये स्टूडेंट्स, जब हम छोटे ऊ की मात्रा के बारे में पढ़ते थे तो छोटे ऊ की मात्रा की आवाज़ जो ध्वनि थी वो छोटी थी, उ। अब हम बड़े ऊ की मात्रा के बारे में पढ़ रहे हैं तो बड़े ऊ की मात्रा की ध्वनि भी क्या होगी, बड़ी, ऊ। जैसे ल को बड़े ऊ की मात्रा लगाई तो क्या बन गया, लू। स को हमने बड़े ऊ की मात्रा लगाई तो क्या बन गया, सू। च को बड़े ऊ की मात्रा लगाई तो क्या बन गया, चू। ओके, चलिए कुछ और शब्द पढ़ते हैं। ध, ध को बड़े ऊ की मात्रा ल, धू, ल, धूल। ध, ध को बड़े ऊ की मात्रा प, धू, प, धूप। घ, घ को बड़े ऊ की मात्रा म, घू, म, घूम। झ, झ को बड़े ऊ की मात्रा म, झूम। श, श को आ की मात्रा शा, ल ल को बड़े ऊ की मात्रा लू, शालू। म म को बड़ी ई की मात्रा न न को बड़े ऊ की मात्रा मीनू मीनू। झ झ को बड़े ऊ की मात्रा ल ल को आ की मात्रा झूला झूला। र र को बड़े ऊ की मात्रा प प को आ की मात्रा रूपा रूपा। स स को बड़े ऊ की मात्रा र त सूरत। अ म र को बड़े ऊ की मात्रा द अ म रू द अमरूद। हाँ जी बच्चों, तो अभी हमने क्या किया, हमने बड़े ऊ की मात्रा के साथ शब्दों को पढ़ना सीखा। तो चलिए अब हम इन्हीं शब्दों को मिला के कुछ वाक्यों को पढ़ना भी सीखेंगे। चलिए देखते हैं। श श को बड़ी ई की मात्रा न न को बड़े ऊ की मात्रा शीनू। झ झ को बड़े ऊ की मात्रा ल ल को आ की मात्रा झूला। झ झ को बड़े ऊ की मात्रा ल झूल। र ह ह को बड़े की मात्रा रही। थ थ को बड़ी की मात्रा थी। शीनू झूला झूल रही थी। त भ भ को बड़ी की मात्रा तभी। उ स क क को बड़ी की मात्रा उ स की। ब ब को बड़े उ की मात्रा ड़ ड़ को बड़ी की मात्रा बू ड़ी बूढ़ी। द द को आ की मात्रा द द को बड़ी ई की मात्रा दादी। आ ई आई। तभी उसकी बूढ़ी दादी आई। ट ट को बड़ी की मात्रा न न को बड़े उ की मात्रा टी नू टीनू। च च को बड़ी की मात्रा न न को बड़े उ की मात्रा ची नू चीनू। और और म म को बड़ी की मात्रा न न को बड़े उ की मात्रा मीनू मीनू। भ भ को आ की मात्रा ग ग को बड़ी ई की मात्रा भागी भागी आई। टीनू चीनू और मीनू भागी भागी आई। र र को बड़े उ की मात्रा प प को आ की मात्रा ल ल को बड़ी की मात्रा रूपाली।
भ भकुआ की मात्रा ग कर भाग कर भाग कर त र ब ब को बड़े ऊ की मात्रा ज त र बूज तरबूज ख ज ज को बड़े ऊ की मात्रा र खजूर और क च चकवा की मात्रा ल ल को बड़े ऊ की मात्रा क चालू ल ल को आ ई लाई रूपाली भाग कर तरबूज खजूर और कचालू लाई। च चको बड़े ऊ की मात्रा ह हकुआ की मात्रा चूहा और भ बकुआ की मात्रा ल ल को बड़े ऊ की मात्रा भालू। क क को बड़ी की मात्रा की कहानी कहानी। स स को छोटे ऊ की मात्रा न न को बड़ी की मात्रा सु नी सुनी। चूहा और भालू की कहानी सुनी। ख ख को बड़े ऊ की मात्रा ब खूब। म ज ज जकवा की मात्रा मजा आया खूब मजा आया। हाँ जी मेरे प्यारे बच्चों, तो हमने आज क्या सीखा? हमने बड़े ऊ की मात्रा को लगाकर हमने शब्दों को पढ़ना सीखा और उन्हीं शब्दों को मिलाकर हमने वाक्यों को पढ़ना भी सीखा। तो एक बार जो अभी हमने पढ़ा उसको एक बार दोबारा से हम रिवाइज़ कर लेते हैं, चिन्हों की पहचान कर लेते हैं। हाँ जी स्टूडेंट्स, देखेंगे ये है हमारे पास छोटा ऊ और छोटे ऊ का चिन्ह मैंने आपको बताया था किस तरह का होता है, इस तरह का, उसकी मात्रा ऊपर की तरफ होती है। और जो बड़ा ऊ होता है उसकी मात्रा ऐसे नीचे की तरफ होती है। ठीक है, छोटे ऊ की ध्वनि छोटी होती है और बड़े ऊ की ध्वनि बड़ी। जैसे अगर हम मान लीजिए, हाँ जी, अगर हम क के साथ छोटे ऊ की मात्रा लगा दें तो ये बनेगा कु। क्या बनेगा? कु। और अगर मैं उसी प्रकार क के साथ बड़े ऊ की मात्रा लगा दूँ तो क्या बनेगा? कू। क्योंकि छोटे ऊ की मात्रा की ध्वनि छोटी और बड़े ऊ की मात्रा की ध्वनि बड़ी होती है। हाँ जी स्टूडेंट्स, तो उम्मीद करती हूँ आपने पढ़ना सीखा होगा। अब आप सभी बच्चों का होमवर्क है कि आप सभी बच्चे अपनी बुक्स में इसकी रीडिंग करेंगे।
एक दिन में आप दो बार रीडिंग करेंगे सो डैट आपकी रीडिंग इम्प्रूव हो जाए। आप रीडिंग आपके घर में न्यूज़पेपर अगर आता होगा Hindi का तो आप उसमें से भी कर सकते हैं। कोई पुरानी और बुक है तो उसमें भी अगर Hindi की बुक है तो उसमें से भी आप रीडिंग कर सकते हैं। जल्दी मिलेंगे हम बड़े ऊ की मात्रा की प्रैक्टिस वर्कशीट के साथ। अगली वीडियो का वेट कीजिए, तब तक आप हमारी इसी वीडियो को दोबारा से देखिए और अपनी रीडिंग को इम्प्रूव कीजिए। अगर आप बच्चों को ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे YouTube channel Study Circle को Subscribe करना मत भूलिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए, नीचे आपको रेड कलर का Subscribe बटन दिख रहा होगा, उसे प्रेस कर देना और साथ में ही एक छोटी सी बेल है उस पर क्लिक कर देना। बेल पे क्लिक करने से ये होता है कि आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगी हमारी हर एक वीडियो की सबसे पहले। अगली वीडियो के लिए आप वेट कीजिए और तब तक अपने घरों में रहिए, सेफ रहिए। Thank you, have a nice day, God bless you.